दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे इशू की जो कि इस टाइम पे हर किसी की हेल्थ को डायरेक्टली इम्पैक्ट कर रहा है, air pollution. दोस्तों, अगर आपको इस अलार्मिंग Pollution के समय में अपनी और अपने परिवार की हेल्थ सेफ रखनी है तो ये वीडियो पूरा आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि by the end of this video आपको कुछ ऐसे सिंपल और practical टिप्स मिलेंगे जो कि आपकी हेल्थ को प्रोटेक्ट करने में और Pollution के नेगेटिव इफेक्ट्स को रिवर्स करने में बहुत हेल्प करेंगे। हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर जैदी। मैं एक आयुर्वेदिक और यूनानी मेडिसिन एक्सपर्ट हूं और पिछले पंद्रह सालों से आप जैसे लाखों लोगों को फिट और हेल्दी जीवन जीने के लिए गाइड और मोटिवेट कर रहा हूं। अगर आपको दोस्तों कुछ दिनों से सांस फूल रही है या फिर आंखों में जलन है, स्किन इरिटेशन है या फिर बहुत ज़्यादा थकान महसूस हो रही है, कुछ काम करने में मन नहीं लग रहा है, तो जान लीजिए कि ये सिर्फ आपके साथ नहीं हो रहा। ये सब इफ़ेक्ट्स उस पॉल्यूटेड एयर के हैं जो कि हम हर दिन इनहेल कर रहे हैं। और अब तो हालत इतनी सीरियस हो गई है कि दिल्ली एनसीआर का AQI कुछ जगहों पर तो एक हज़ार को भी पार कर चुका है, जो कि हैजार्डस लेवल से भी आगे की चीज़ है। ज़रा सोच के देखिए कि ये वही हवा है जो कि हम सब और हमारे छोटे छोटे बच्चे इनहेल कर रहे हैं। डब्ल्यू एच ओ के नॉर्म्स के मुताबिक 50 से नीचे AQI level safe माना जाता है, लेकिन 50 तो छोड़िए, यहाँ तो AQI level से रोज़ नए नए रिकॉर्ड्स तोड़ रहे हैं। स्टडीज़ के मुताबिक prolonged exposure to high AQI levels asthma, bronchitis और इवन हार्ट डिजीज़ को भी पैदा कर सकता है। एक रीसेंट हेल्थ सर्वे के मुताबिक दिल्ली में रेस्पिरेटरी इश्यूज अब हर दूसरे घर की प्रॉब्लम बन चुकी है। तो आज हम Pollution के इस खौफनाक इम्पैक्ट को मिनिमाइज करने के सिंपल और इफेक्टिव सॉल्यूशंस डिस्कस करेंगे। ये सॉल्यूशंस साइंस बैक्ड हैं और आप आज से ही इन्हें इम्प्लीमेंट करना शुरू कर सकते हैं और अपनी और अपने परिवार की हेल्थ को सेफ रख सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि कैसे हम अपनी हेल्थ को इस ख़तरनाक खौफनाक Pollution से बचा सकते हैं। सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि Pollution का असर सिर्फ हवा की क्वालिटी तक ही लिमिटेड नहीं है और ये ना ही कोई ऐसी चीज़ है जो कि वक्त के साथ कम होने वाली है। दोस्तों, Pollution की वजह से पैदा होने वाले फाइन पार्टिकल्स जैसे कि पी एम टू पॉइंट फाइव और पी एम टेन, ये इतने महीन, इतने छोटे होते हैं कि सांस के साथ हमारे लंग्स के अंदर तक चले जाते हैं और वहीं पर चिपक जाते हैं। इससे सिर्फ ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स ही नहीं बल्कि फेफड़ों से ये आपके ब्लड के अंदर घुस जाते हैं और वहाँ से हार्ट में और दूसरे सभी ऑर्गन्स में जाकर उनको भी डैमेज करने का काम करते हैं। शायद आपने नोटिस किया होगा कि आजकल ज़्यादातर लोग खांसी से परेशान हैं और बच्चे बार-बार बीमार पड़ रहे हैं। और सिर्फ यही नहीं, हमें ख़ुद को भी ऐसा लगता है कि हमारे अंदर बहुत थकान है, बहुत बेचैनी है और लगता है जैसे कि सीने पे कोई वज़न रखा हुआ है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है। दोस्तों, जान लीजिए कि ये प्रॉब्लम में कोई टेम्परेरी प्रॉब्लम नहीं है। अगर हमने अभी कोई एक्शन नहीं लिया तो ये लॉन्ग टर्म हेल्थ इश्यूज़ में कब कन्वर्ट हो जाएगा हमें पता भी नहीं चलेगा। इसलिए एक्शन लेना सिर्फ ज़रूरी नहीं बल्कि अर्जेंट है।
ये सिर्फ आपकी हेल्थ के लिए नहीं बल्कि आपके परिवार के लिए भी उतना ही इम्पॉर्टेंट है। लेकिन टेंशन आप मत लीजिए, नेगेटिव बातें बहुत सारी हो गई। आगे के स्टेप्स में हम डिस्कस करेंगे कुछ ऐसे सिंपल और इफेक्टिव टिप्स जो कि Pollution के इन इफेक्ट्स को मिनिमाइज करेंगे और आपकी हेल्थ को सेफ गार्ड करेंगे। तो चलिए अब नेगेटिव के बाद पॉजिटिविटी की तरफ चलते हैं और शुरुआत करते हैं सॉल्यूशंस के साथ। सबसे पहले बात करते हैं सबसे ऑब्वियस और सबसे ज़रूरी स्टेप की, यानी अपने रेस्पिरेटरी सिस्टम को प्रोटेक्ट करने की। दोस्तों, आज की पॉल्यूटेड हवा में पी एम टू पॉइंट फाइव और पी एम टेन जैसे पार्टिकल्स बहुत ही ज़्यादा हैं, ये आप सब लोग जानते हैं। अगर इन्हें फ़िल्टर नहीं किया जाए तो ये न सिर्फ लंग्स को डैमेज करते हैं बल्कि ब्लड के थ्रू आपकी पूरी बॉडी के अंदर स्प्रेड होते हैं। इनसे बचने का सबसे इफेक्टिव और सबसे आसान सॉल्यूशन है एक अच्छी क्वालिटी का मास्क यूज़ करना। मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूं कि जब भी आप घर से बाहर जाएं, ख़ासतौर से आजकल के दौर में, तो एन नाइन्टी फाइव या एन नाइन्टी नाइन मास्क आप ज़रूर यूज़ करें। ये मास्क स्पेसिफिकली पी एम टू पॉइंट फाइव और पी एम टेन पार्टिकल्स को फिल्टर करते हैं और इसीलिए ये नॉर्मल सर्जिकल मास्क से काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं। और एक बात याद रखिएगा कि मास्क प्रॉपरली फिट होना चाहिए। अगर मास्क लूज़ है या बार बार उसे आप एडजस्ट कर रहे हैं, साइडों से खुला हुआ है, तो इसका फिल्टरिंग इफेक्ट कम हो जाता है। वैसे ये मास्क भी कोई हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं है दोस्तों कि ये आपको इन हानिकारक पार्टिकल से बचा लेगा। इसलिए जहाँ तक पॉसिबल हो तो आउटडोर एक्टिविटीज़, स्पेशली जॉगिंग या फिर मॉर्निंग वॉक को आप अवॉइड करें। घर के अंदर पहुँच चुके जो Pollution है और जो P M two point five particles हैं, इनसे बचने के लिए आप हेपा फिल्टर एयर प्यूरीफायर्स को यूज़ कर सकते हैं। और अगर ये अफोर्ड नहीं कर सकते हैं आप, आपको मुश्किल है, तो आप घर में इंडोर प्लांट्स को ज़रूर लगाइए ताकि इनके ज़रिए आपको हवा जो है वो प्योर मिल सके। दोस्तों, जैसा कि हमने कोरोना काल में देखा था कि बचाव ही एकमात्र इलाज था, इसी तरह से Pollution से बचना भी फ़िलहाल हम सब के लिए फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है, पहला स्टेप है जिसके बिना और सभी मेजर्स फेल हो जाते हैं। इसलिए सबसे पहले इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखिए, मास्क का यूज़ कीजिए, ज़्यादा बाहर ज़रूरत नहीं हो तो मत निकलिए, ख़ासतौर से सुबह और शाम में, और साथ-साथ इंडोर प्लांट्स लगाइए या फिर एयर प्यूरीफायर को यूज़ कीजिए। प्रोटेक्शन के बाद सेकंड इंपॉर्टेंट स्टेप है अपने लंग्स को डिटॉक्सीफाई करना, यानी साफ़ करना। आपको पता है हमारे लंग्स हर दिन में बीस हज़ार से भी ज़्यादा बार सांस लेते हैं, लेकिन जब एयर इतनी ज़्यादा पॉल्यूटेड हो तो हर एक सांस के साथ हम इतनी ऑक्सीजन नहीं लेते हैं जितने कि Pollution अंदर भर लेते हैं। तो सिर्फ प्रोटेक्शन ही नहीं दोस्तों, हमें अपने लंग्स को रेगुलरली डिटॉक्सीफाई करना भी बहुत ज़रूरी है। लंग्स को डिटॉक्स करने के लिए सबसे सिंपल तरीका है स्टीम इनहेलेशन। सांस के साथ भाप इनहेल करने से लंग्स के अंदर के पॉल्यूटेंट्स और म्यूकस अपनी पकड़ को छोड़ देते हैं और इनके बाहर निकलने में मदद मिलती है। आपको बस एक पॉट में गर्म पानी लेना है और उसमें दो से तीन ड्रॉप्स यूकेलिप्टस ऑयल या फिर एक चम्मच अजवाइन को डालना है और टॉवल से अपना सर कवर करके स्टीम को इनहेल करना है, लंबी लंबी सांस लेनी है।
ये न सिर्फ आपके एयरवेज को क्लियर करेगा बल्कि कंजेशन को और इरिटेशन को भी कम करेगा। इसी तरह से आप तुलसी, मुलेठी, जिंजर और काली मिर्च के मिक्स से बनी हुई चाय भी पी सकते हैं, जो कि न सिर्फ आपके लंग्स को डिटॉक्सीफाई करती है बल्कि इन्फ्लामेशन को भी कम करती है। इसके लिए आप पानी में कुछ तुलसी के पत्ते, एक छोटी चम्मच ग्रेटेड जिंजर और एक चुटकी काली मिर्च डालकर बॉईल कीजिए और इसे दिन में एक या दो बार आप ज़रूर पीजिए। तो स्टीम इनहेलेशन और ये हर्बल टी एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन है जो कि आपके लंग्स को अंदर से साफ करेगा और हेल्दी रखेगा, इसलिए इन दोनों को भी आप अपने रूटीन में ज़रूर शामिल करें। तीसरा टिप है अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाना। दोस्तों, Pollution सिर्फ लंग्स पे ही नहीं असर करता है बल्कि आपकी ओवरऑल इम्यूनिटी को भी कमज़ोर करता है। जब हम पॉल्यूटेड एयर को इनहेल करते हैं तो फ्री रेडिकल्स हमारे सेल्स को डैमेज करते हैं और इसका सीधा-सीधा असर होता है हमारे इम्यून सिस्टम के ऊपर। अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए आप अपनी डाइट में एंटीऑक्सीडेंट रिच फूड्स जैसे कि आंवला, अनार, ऑरेंजेस, लेमन और आमंड्स यानी बादाम को खाना स्टार्ट कीजिए। साथ ही साथ ओमेगा थ्री रिच फूड्स जैसे कि फिश, अखरोट और फ्लैक्स सीड्स भी ज़रूर लें। ओमेगा थ्री इन्फ्लेमेशन को कम करता है और आपकी बॉडी के डिफेंस मैकेनिज्म को स्ट्रॉन्ग बनाता है। अब सवाल आता है कि इन सबको अपने रूटीन में हम कैसे शामिल करें। तो आप इन फूड्स में से अपनी पसंद के हिसाब से कुछ फूड्स चुन लें और इन्हें दिन के अलग-अलग हिस्सों में आप डिवाइड कर लें। एग्जाम्पल के तौर पे आप हर सुबह आंवला जूस पिएं, लंच के साथ आप एक अनार खाएं और शाम में डिटॉक्स टी के साथ रोस्टेड आमंड्स या फिर वॉलनट्स खाएं। ये लाइफस्टाइल चेंजेस न सिर्फ आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करेंगी बल्कि Pollution के असर को भी नेचुरली रिवर्स करेंगी। चौथा इंपॉर्टेंट टिप है दिन भर थोड़ा-थोड़ा पानी पीते रहना। दोस्तों, हाइड्रेशन आपकी बॉडी के लिए एक नेचुरल डिटॉक्स का काम करता है, इसलिए ये इंश्योर कीजिएगा कि आप दिन भर में आठ से दस ग्लास पानी ज़रूर पी रहे हैं। Pollution ज़्यादा है तो और भी ज़्यादा पानी पीजिए। पानी टॉक्सिन्स को फ्लश आउट करने का सबसे ईजी और सबसे नेचुरल तरीका है, लेकिन अगर आप नॉर्मल वाटर के साथ कुछ डिटॉक्सिफाइंग इंग्रेडिएंट्स भी ऐड कर लें तो इसका इम्पैक्ट और भी ज़्यादा हो सकता है। इसके लिए आप एक लीटर पानी में एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच धनिया और थोड़ा सा ग्रेटेड अदरक यानी कद्दूकस किया हुआ अदरक जो होता है ये डाल लीजिए और इसे अच्छे से बॉईल कर लीजिए। जब ये मिक्स थोड़ा सा ठंडा हो जाए बॉईल करने के बाद तो इसे आप एक बोतल में भर के रख लीजिए और सिप सिप करके दिन भर थोड़ा थोड़ा पीते रहिए। दोस्तों, Pollution का असर सिर्फ लंग्स और इम्यूनिटी तक ही लिमिटेड नहीं है, ये हमारी स्किन और हमारी आँखों को भी डायरेक्टली इम्पैक्ट करता है। आपने नोटिस किया होगा कि आजकल Pollution की वजह से स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई होने लगी है, डल होने लगी है और इरिटेटेड फील होती है और इसी के साथ साथ आँखों में हर समय जलन रहती है और आँखें लाल रहती हैं।
इसलिए रोज़ाना आपको मॉइस्चराइज करना अपनी स्किन को बहुत ज़रूरी है और सनस्क्रीन को लगाना भी बहुत ज़रूरी है। साथ ही अपने फेस को और अपनी आइज़ को अच्छे से पानी से आप ज़रूर धोएं दिन में तीन चार बार, ताकि आंखों के अंदर जो धुआं जम जाता है, जो फाइन पार्टिकल्स जम जाते हैं, जिससे ये इरिटेशन होती है, वो भी साफ़ हो और आपकी आइज़ में कोई इन्फेक्शन या वो इरिटेशन वगैरह ना हो। दोस्तों, इन सभी मेजर्स के साथ आप आयुर्वेद की हेल्प भी ले सकते हैं। च्यवनप्राश और हल्दी वाला दूध, ये दो ऐसी चीज़ें हैं जो कि आप आज ही से लेना शुरू कर सकते हैं। ये आपकी इम्यूनिटी को नेचुरली बूस्ट करते हैं, टॉक्सिन्स को न्यूट्रलाइज करते हैं, इन्फ्लेमेशन को कम करते हैं और आपकी बॉडी के नेचुरल हीलिंग प्रोसेस को तेज़ करते हैं। एक और काम जो आप कर सकते हैं वो है अपनी नाक में बस एक ड्रॉप तिल का तेल या फिर देसी घी टपकाना। यह आपकी नाक की अंदरूनी झिल्ली में एक नेचुरल बैरियर क्रिएट कर देता है जो कि पॉल्यूटेंट्स को अंदर जाने से रोकता है। इसे दिन में एक या दो बार अप्लाई करना पॉल्यूशन हैवी एरियाज में ख़ास तौर से बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होता है। दोस्तों, अब तक हमने पॉल्यूशन के हार्मफुल इफेक्ट्स को टैकल करने के लिए प्रैक्टिकल टिप्स डिस्कस किए, लेकिन सोचिए, क्या सिर्फ इंडिविजुअल एफर्ट्स काफ़ी हैं? बिल्कुल नहीं। ये एक कलेक्टिव प्रॉब्लम है और इसका सॉल्यूशन भी हमें मिलकर ही ढूंढना होगा। पॉल्यूशन को कम करने के लिए हमें मिलकर काम करना होगा। आप एक बड़ा फ़र्क ला सकते हैं सिर्फ छोटे छोटे एक्शंस के थ्रू। फॉर एग्जाम्पल, आप अपने आसपास ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीज़ प्लांट करने की इनिशिएटिव ले सकते हैं, लोगों को इंस्पायर कर सकते हैं। अगर हर फैमिली में से सिर्फ एक ट्री भी हम लगा लें तो इसका इम्पैक्ट कितना बड़ा हो सकता है, ज़रा सोच के देखिए। एग्जाम्पल के तौर पे आप बीजिंग को ही ले लीजिए। बीजिंग जो कि चाइना में है। बीजिंग का पॉल्यूशन एक टाइम पर दुनिया के सबसे वर्स्ट AQI लेवल्स में काउंट होता था, लेकिन वहाँ के लोगों और गवर्नमेंट ने मिलकर कई ड्रास्टिक मेजर्स लिए। इंडस्ट्रियल एमिशंस को कंट्रोल किया, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को प्रमोट किया, ट्रीज प्लांटेशन को एग्रेसिवली इंप्लीमेंट किया और इसका रिजल्ट आप खुद देख सकते हैं। वहाँ पॉल्यूशन लेवल्स में आज एक सिग्निफिकेंट ड्रॉप दिखता है। तो अगर वहाँ ये सब पॉसिबल है तो हमारे यहाँ इंडिया में ये पॉसिबल क्यों नहीं हो सकता है? और ये अवेयरनेस फैलाना सिर्फ गवर्नमेंट का काम नहीं है दोस्तों, ये हम सब की जिम्मेदारी है। जो टिप्स मैंने इस वीडियो में आपके साथ शेयर किए हैं उन्हें अपने लव्ड वंस के साथ ज़रूर शेयर करें। आप एक चेन रिएक्शन क्रिएट कर सकते हैं जो कि पॉल्यूशन के अगेंस्ट एक कलेक्टिव एक्शन बनेगा। और याद रखें, छोटे-छोटे एक्शंस जैसे कि अपने डेली कम्यूट के लिए car pooling, unnecessary vehicle use को अवॉइड करना और अपने घर के आसपास क्लीन एनर्जी सोर्सेज को अडॉप्ट करना, ये सब मिलकर एक बड़ा फ़र्क लाते हैं। तो दोस्तों, आज से ही अपने और अपने परिवार की सेफ्टी के लिए इन टिप्स को इम्प्लीमेंट करना शुरू कीजिए, लेकिन उनके साथ-साथ अपने आसपास के लोगों को इंस्पायर भी करें कि वो भी पॉल्यूशन को टैकल करने के लिए अपनी तरफ से कुछ ना कुछ योगदान दें। जितनी जल्दी हम मिलकर एक्शन लेंगे, उतनी ही जल्दी हम एक हेल्दियर और क्लीनर एनवायरनमेंट क्रिएट कर पाएंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और अगर मन में कोई सवाल है, कुछ जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।